अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको दिखाऊंगी matar mushroom ka pulao हम कैसे बना सकते हैं। ये बहुत ही लजीज बनता है और हेल्दी भी है। इसकी रेसिपी बहुत आसान है, आप कोई भी स्टेप मिस नहीं करिएगा। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें लेना है यहाँ पे पहले चावल, तीन कप मैंने लिए हैं। तो ये बासमती चावल है, इसको सोक वॉश करके साफ़ करके मैंने पानी में डाल के रखा है। अब हमें लेने हैं मशरूम हेडर और ये मटर। मशरूम को हमें मैंने साफ़ पहले ही करके रखा है। अब इनको इस तरह से कट करना है, चार पीसेस करो, तीन पीसेस करो, या आप जिस हिसाब से इसको कट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, या दो हिस्से में ही कर सकते हैं आप। और हमें लेना है यहाँ पे लहसुन, अदरक और प्याज एक, टमाटर, हरी मिर्चें, तेज़पत्ता और ये धनिया। तो अब मैं एक बर्तन लूँगी, इसको गैस पे रखेंगे। इसमें मैंने ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें हम मशरूम डालेंगे। इनको हल्का सा फ्राई करेंगे ताकि ये पानी इसमें से निकल जाए। मैंने थोड़ा सा हल्दी यहाँ पे ऐड किया है। इससे क्या है, इसमें जो स्मेल आती है हाँ, mushrooms की, वो ख़त्म हो जाती है और ये टेस्टी बनते हैं फिर जब हम इनको पकाते हैं। तो ये देखिए, इनको हल्का सा मैंने थोड़ा सा इनका कलर चेंज हो गया है, फ्राई किया है और बाहर निकाल के मैंने इसी ऑयल में मैंने डाला है ginger और garlic का पेस्ट, यानी लहसुन अदरक का मैंने पेस्ट बनाया और ये डाल दिया। और प्याज एक जो मैंने दिखाया था आपको, उसको बारीक कट करके इसमें डाल देना है और फ्राई करना है। जब तक कि इसका सारा पानी हाँ, फ्राई एब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक इसको फ्राई करना है। मैं यहाँ पे ज़ीरा एक चम्मच ऐड कर रही हूँ इसी ऑयल में प्याज के साथ ही। तो जब प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए, इसके बाद मैं इसमें डालूँगी टमाटर। टमाटर दो जो मैंने रखे थे, छोटे ही थे, इनको भी इस तरह बारीक कट करके इसमें डाल देना है और इनको भी अच्छे से फ्राई करना है जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। इसमें नमक एक चम्मच डालूँगी, इससे जल्दी हमारे टमाटर जो है गल जाएंगे। तो इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दालचीनी का एक टुकड़ा और लौंग दो तीन और काली मिर्च आप यहाँ ऐड कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे एक तेज पत्ता ऐड किया है और ग्रीन चिलीज़ यानी हरी मिर्चें मैंने कट करके रखे थे पहले ही, तीन चार मैंने यहीं पे इसमें डाल दिया है। इनको भी हल्का सा फ्राई करेंगे टमाटर के साथ ही। तो इसको मैं थोड़ी देर ढक के रखूँगी ताकि टमाटर जो है ये अच्छे से गल जाए। तो एक दो मिनट हो गए हैं, ये देखिए टमाटर जो है अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, इनको फ्राई करेंगे।
इसके बाद जब अच्छे से टमाटर फ्राई हो जाए तो इसके बाद मैं इसमें मटर ऐड करूँगी, यानी पीस। पीस जो है तो इनको भी फ्राई करना है, हल्का सा फ्राई करना है, जो पानी इसमें था वो एब्जॉर्ब होना चाहिए, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो इसके बाद मैंने जो मशरूम पहले ही फ्राई करके रखे थे वो ऐड करेंगे इसी इसी के साथ, ठीक है। तो अब मैं डालूँगी पाउडर मसाले, लाल मिर्च, धनिया की पाउडर, saunf powder दो दो चम्मच मैंने डाल दिए हैं और ये गरम मसाला आधा ही चम्मच मैंने डाला है, मैं ज़्यादा स्पाइसी यहाँ नहीं बना रही हूँ। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो इसमें मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ अब ये चावल जो मैंने पानी में भिगोने के लिए रखे थे पहले ही, तो वो मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे धनिया एक बाउल मैंने रखा था कट करके, ये भी ऐड करना है इसके साथ ही। अब नमक डालूँगी मैं अपने हिसाब से, पहले मैंने थोड़े से इसमें एक चम्मच डाला था नमक, अब और नमक डाल के मैं इसको थोड़ा पानी और डालूँगी, जिसमें अच्छे से ये पानी, ये चावल जो है अच्छे से पक जाए। नमक पहले ही चेक करना है इसी स्टेज पे, इसके बाद हम नमक ऐड नहीं कर सकते। तो थोड़ी देर इसको पकने के लिए रखेंगे हाई फ्लेम पे, जब तक ये पानी एब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक इसके साथ कुछ नहीं करना है। बीच में मैं एक इसको हिलाऊंगी थोड़ा सा, जो मसाले जो है हर साइड इक्वली ये स्प्रेड हो जाए। तो ये देखिए जब तक इसमें थोड़ा और पानी है, इसको एब्जॉर्ब पूरा होना है तब तक इसको ऐसे ही कुक करना है मीडियम फ्लेम पे। तो आप देखिए पानी अभी भी है, अब सारा पानी एब्जॉर्ब हो गया है, जज़ब हो गया है। अब थोड़ी सी फ्लेम कम करेंगे हम। तो ये देखिए अब मैं थोड़े से धनिया के पत्ते जो है और ऐड कर रही हूँ गार्निशिंग के लिए। अब मैं इसको कपड़े से बंद करूँगी, ढक दूँगी पूरे अच्छे से, इसका जो ये है स्टीम जो है वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए। अब इसको अच्छे से कुक होना है और 10-15 मिनट तक आप इसको मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे भी रख सकते हैं कुक होने के लिए। और ये 15 मिनट हो गए, ये देखिए चावल जो है बहुत ही अच्छे से खिले खिले लग रहे हैं। ये देखिए आप, ये बहुत ही टेस्टी बिरयानी इसको आप कहिए या पुलाव कहिए। मुझे उम्मीद है आप जब बनाएंगे आपको भी बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। तो अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो अब मैं आपको सर्व करके दिखाऊंगी, इसको प्लेट में निकाल के दिखाऊंगी।
अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत इजी है, हेल्दी भी है और ये बहुत पाँच सात लोग इसको आराम से खा सकते हैं। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है आप जब बनाएंगे आपको भी पसंद आएगी और जिनको आप खिलाएंगे वो भी आपकी तारीफ़ें करेंगे। बाकी अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगली मज़ेदार रेसिपी के साथ। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।